दोस्तों नमस्कार, आपका एग्री एडवाइज में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों धान की उन्नतशील प्रजातियों के क्रम में आज हम एक ऐसे हाइब्रिड प्रजाति को ले रहे हैं जो किसानों के बीच काफ़ी फेमस बनी हुई है, ख़ासतौर से हमारे क्षेत्र में। तो दोस्तों कौन सी ये प्रजाति है, किसान भाई इसको क्यों अधिक पसंद करते हैं, इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, जिससे आप भी इसकी खूबियाँ जान करके यदि आप रोपाई करना चाहें तो रोपाई कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बता दें कि इस वीडियो में हम पूरी डिटेल बताएंगे, फिर भी यदि आपके कोई सवाल हैं तो वो निश्चिंत होकर के पूछ सकते हैं। तो देर न करते हुए हम इस पर जानकारी देते हैं। यह एक Bioseeds कंपनी का धान की प्रजाति है जिसका नाम है बसंती और यह एक हाइब्रिड प्रजाति है। हाइब्रिड प्रजाति होने के कारण उत्पादन भी काफ़ी ठीक ठाक इससे मिल जाता है। यदि हम इसके दाने की बात की जाए तो दाना मध्यम और बोल्ड होता है, जो काफ़ी चमकदार होता है, जिसके कारण मार्केट रेट भी हमें काफ़ी अच्छी मिल जाती है। पकने की अवधि की बात की जाए तो यह 115 से 120 दिन में पककर तैयार हो जाता है। मध्यम अवधि में पककर तैयार हो जाता है, जिसके कारण आपके पास पर्याप्त समय बच जाता है कि आप अगेती सरसों की खेती कर सकते हैं, सब्जियों की खेती भी आसानी से कर सकते हैं। दाना मध्यम, बोल्ड और चमकदार होता है, जिसके कारण मार्केट प्राइस भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है और चावल खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है और चिपचिपा रहित होता है। तो आप इस कारण से भी बुआई कर सकते हैं, इसीलिए हमारे क्षेत्र में इसको काफ़ी किसान भाई बुआई करना पसंद करते हैं। कम अवधि में पककर तैयार हो जाने के कारण भी और किसान भाई अधिक पसंद करते हैं। एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर बताना चाहेंगे कि यदि आप इसकी बुआई करना चाहते हैं तो आपको प्रति एकड़ छः किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ेगी और कीमत की बात की जाए तो तीन सौ पचास रुपये के आसपास आपको प्रति किलोग्राम बीज आसानी से मिल जाएगा। कम पानी की आवश्यकता होती है, सूखाग्रस्त क्षेत्रों में या अर्धसिंचित क्षेत्रों में या सिंचित दशा में सभी जगह पर आप लगा सकते हैं। पौधे की अधिक लंबाई नहीं होती है, जिसके कारण पौधा गिरता नहीं, यानी ऊंचाई जो पौधे की है वो पंचानवे से सौ सेंटीमीटर होती है, जिसके कारण पौधा गिरता नहीं है। गिरने की संभावना ना के बराबर है, इसलिए भी किसान भाई इस प्रजाति को लगाना काफ़ी अधिक पसंद करते हैं। एक चीज़ यहाँ पर दोस्तों बताना चाहेंगे जो खास इस वैरायटी की है, इसमें किसी भी प्रकार का रोग आपको लगा नहीं दिखाई पड़ेगा। कुछ दशा में रोग लग सकता है, बाकी हमारे क्षेत्र में इसकी बुआई करते हैं तो किसी भी प्रकार का आपको पौधे में रोग नहीं दिखाई पड़ता है। ख़ास तौर से जो हाइब्रिड प्रजातियों में एक रोग दिखाई पड़ता है, हल्दी रोग, तो हल्दी रोग भी आपको इस प्रजाति में लगा हुआ नहीं दिखाई पड़ता है, जिसके कारण दाना जो है एकदम चमकदार और अच्छा रहता है। ठीक इसी के कारण जो है मार्केट प्राइस भी इसका काफ़ी अच्छा मिल जाता है, क्योंकि हल्दी रोग लगने के कारण जो है दाना जो है धान बदसूरत हो जाता है, जिसके कारण प्राइस ख़राब हो जाता है। तो आप कितनी भी अच्छी उपज प्राप्त कर लें, कितना भी अच्छा पैदा कर लें, लेकिन हल्दी रोग आदि लग जाते हैं तो प्राइज आपको सही नहीं मिलेगा। तो इसकी एक ख़ास बात है जिसके कारण जो है अधिक चमकदार होता है और आपको प्राइज भी काफ़ी अच्छा दे देता है। तो इस खूबियों के साथ आप इसकी बुआई कर सकते हैं और आपके लिए एक अच्छी प्रजाति हो सकती है, जिस प्रकार से हमारे क्षेत्र में इसको काफ़ी अधिक पसंद किया जा रहा है। मिलते हैं नई जानकारी में, धन्यवाद।